हेलो स्टूडेंट, मैं एकता सिंह आप सभी का Gyan Chaitanya चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज के इस वीडियो में हम हिस्टोरियन उपेंद्र सिंह की बुक प्राचीन एवं पूर्व मध्यकालीन भारत का इतिहास में आज हम धर्मशास्त्र का जो टॉपिक है उसको देखने वाले हैं। ये अध्याय लेसन नंबर वन है और जिसमें आज हम यहाँ पर धर्मशास्त्र पढ़ेंगे। और इससे पहले हम मैंने पुराण से रिलेटेड जो है वीडियो अपलोड किया था, तो आज हम धर्मशास्त्र के बारे में पढ़ते हैं। संस्कृत के धर्म शब्द की उत्पत्ति ध्री यानी धातु से हुई है, जिसका अर्थ होता है धारण करना, यानी कि जो ध्री है उसका अर्थ होता है धारण करना। किंतु धर्म का शाब्दिक अनुवाद करके इसका समृद्ध अर्थ की संबंध व्याख्या नहीं की जा सकती है। धर्म की अवधारणा इस तथ्य से जुड़ी हुई है कि इस ब्रह्मांड का संचालन कुछ कुछ नैसर्गिक नियमों के अनुसार होता है। तो <clears throat> यहाँ पे बताया गया है कि जो ब्रह्मांड का संचालन है वो कुछ नियमों यानी कि ऐसे नियम होते हैं, मतलब कुछ नियम होते हैं जिसके अनुसार क्या पूरा समस्त ब्रह्मांड जो है चलता है। और समाज को संचालित करने वाले नैतिक नियमों का इन नैसर्गिक नियमों के साथ सामंजस्य होना आवश्यक है। तो यहाँ पर क्या किया है कि एक तो नैसर्गिक नियम बताए गए हैं, चाहे वो ब्रह्मांड को चलाना हो या फिर समाज को चलाने के कुछ नियम। तो जो ब्रह्मांड को चलाने के जो नियम हैं वो अलग हैं और जो समाज को चलाने के जो नियम हैं वो अलग हैं। वो किन्होंने किसने बनाए हैं? वो मनुष्यों द्वारा बनाए गए हैं। और यही क्या है, हम आगे देखेंगे कि धर्मशास्त्र में कुछ जो बातें लिखी गई हैं वो पूरी से पूरी लागू किया गया है किस पर? समाज पर, उस टाइम के समाज पर। तो अब यहाँ पर आगे बताया कि क्लासिकल ब्राह्मणवादी विचारधारा के अनुसार ऐसा माना जाता है कि धर्म जो है समाज में रहने वाले व्यक्ति का आदर्श आचरण है। यह मानवीय जीवन के वैधानिक लक्ष्यों की पूर्ति के लिए धर्म का आचरण करना अनिवार्य है। मानवीय जीवन के लक्ष्य पुरुषार्थ कहलाते हैं, जिन्हें धर्म यानी कि नैतिक आचरण, आ, मतलब यहाँ पे धर्म जो है वो क्या है, यहाँ पर नैतिक आचरण, मतलब हमें समाज में किस प्रकार का व्यवहार करना चाहिए वही यहाँ पर धर्म बताया है। अर्थ जो है वो भौतिक समृद्धि है, काम जो है वो है दैहिक तृप्ति है, तथा मोक्ष जो है जीवन मृत्यु चक्र से मुक्ति कहा गया है। अर्थ और काम को यदि धर्म के अनुरूप नियंत्रण किया जाए तब मोक्ष की प्राप्ति होती है, ऐसी मान्यता है। अब आगे बताया कि धर्म की अवधारणा संसार से जुड़ी हुई है। जन्म का जो चक्र है चक्र जीवन, मृत्यु और पुनर्जन्म से एक चक्र का बोध होता है। इसलिए कहा जाता है कि धर्म के आचरण से आध्यात्मिक पुण्य अर्जित होता है, जिससे अगला जन्म निर्धारित होता है। मतलब आज हमने इस एक जन्म में जो हमने कर्म किए हैं उसी के आधार क्या है, हमारा पुनर्जन्म होगा, ऐसा बताया गया है। आगे है, इसलिए प्रत्येक व्यक्ति द्वारा अपना कर्तव्य पालन भी धर्म ही माना जाता है। मतलब यहाँ पर कोई धर्म किसी विशेष कोई धर्म नहीं है। धर्म क्या है, समाज में जो रहने के लिए कर्तव्य या फिर एक नियम जो बनाए गए हैं उसी को यहाँ पर धर्म कहा गया है। संस्कृत में उपलब्ध एक विशेष कोटि के ग्रंथों को धर्मशास्त्र की संज्ञा दी जाती है, जिसमें धर्म की शास्त्रीय व्यवस्था की गई है। इन ग्रंथों को तीन समूहों में बांटा जा, जा सकता है। इसमें से प्रथम दो है धर्म सूत्र तथा स्मृति। मतलब पहले में जो है दो धर्म सूत्र है तथा स्मृति कहलाते हैं, जिनकी रचना लगभग 600 से 300 ईसा पूर्व की है तथा 200 से 900, 200 ईसा पूर्व से 900 एडी की अवधि में हुई हैं। ठीक है, अब जो तीसरा समूह आता है, तीसरा समूह के अंतर्गत टीका तथा भाष्य, क्रमशः यहाँ पर संक्षिप्त में बृहत व्याख्याएं, निबंध, शास्त्रों का सारांश, निष्कर्ष तथा संग्रह, विभिन्न शास्त्रों का संकलन को रखा गया है, जिनका रचनाकाल नौवीं से उन्नीसवीं शताब्दी के बीच का माना जाता है। चूँकि भाषा और शैली की दृष्टि से धर्मशास्त्र के उपरोक्त समूहों के बीच अत्यधिक समानता, इसलिए पृथक पृथक शास्त्रों के लिए तिथि सुनिश्चित करना कठिन है। तो यहाँ पर बताया गया है कि भाषा और शैली की दृष्टि से क्या है, अत्यधिक समानता देखी गई है और इसलिए क्या है, पृथक पृथक शास्त्रों को तिथि क्या सुनिश्चित, मतलब एक तिथि में नहीं रख सकते कि ये क्या है, इसका जो टाइम पीरियड है वो इतना ही है, तो किसी एक तिथि में इसको सुनिश्चित कर पाना कठिन है। आगे है धर्म सूत्रों को धर्मशास्त्र के साथ वेदांग का भी अंग माना जाता है। वेदांग के अंतर्गत कल्प सूत्र, कर्मकांडों के सूत्र भी आते हैं, जिन्हें श्रौत सूत्र या ग्रहम गृह सूत्र तथा धर्म सूत्र तीन समूहों में बांटा गया है, यानी श्रौत सूत्र, गृह सूत्र और धर्म सूत्र तीन भागों में बांटा गया है। वेदांत के अंतर्गत कल्प सूत्र को तीन भागों में बांटा गया है, श्रौत सूत्र, गृह सूत्र और धर्म सूत्र। सूत्र का शाब्दिक अर्थ होता है धागा, जिसका सम, संक्षिप्त कथनों के रूप में विचार को प्रस्तुत करने की शैली है। सौत्र सूत्र जो है वैदिक कर्मकांड से जुड़ा हुआ है, जिसमें कम से कम तीन प्रकार की अग्नि का प्रयोग होता है। गृह सूत्र सरल दैनिक क्रियाओं से जुड़ा है, इनमें एक प्रकार की अग्नि का प्रयोग यहाँ पर उपयोग होता था। इसमें संस्क संस्कारों की भी विवेचना की गई है। वही संस्कार जो हमारे सोलह संस्कार होते हैं जिसमें उपनयन, विवाह, अंत्येष्टि ये सारे के सारे आते हैं, तो वही जो क्या है संस्कारों की भी विवेचना हमें मिलती है किसमें, गृह सूत्र में। आगे है जो मानव जीवन से जुड़ी हुई प्रमुख अवस्थाओं में संपन्न किए जाने वाले कर्म कांडों को कहा जाता है, जैसे कि उपनयन हो गया, विवाह हो गया, अंत्येष्टि क्रिया। धर्मसूत्र जो है धर्म की विवेचना करते हैं। आगे है धर्म सूत्रों में धर्म के तीन स्रोत माने गए हैं। धर्मशास्त्रों में धर्म के तीन स्रोत माने गए हैं, श्रुति, स्मृति और सदाचार अथवा शिष्टाचार। श्रुति, स्मृति और सदाचार अथवा शिष्टाचार। सुसंस्कृत लोगों के द्वारा व्यवहृत आचार चूँकि दैविक संहिताओं में आचरण संबंधी नियमों की कोई प्रत्यक्ष चर्चा नहीं की गई है, इसलिए उपयुक्त उपरोक्त में से धर्म के दूसरे और तीसरे स्रोत अधिक महत्वपूर्ण हैं। धर्म व्यक्ति के लिंग, आयु, वैवाहिक स्थिति, वर्ण और आश्रम पर निर्भर करता है। ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र ये चार वर्ण हैं। मतलब इसमें वर्णों की भी विभाजित बांटा गया है। इसमें प्रथम तीन वर्ण जो है द्विज की मान्यता मिली है, क्योंकि इन वर्णों को क्या है उपनयन का अधिकार प्राप्त था। जिस संस्कार की तुलना एक द्वितीय जन्म से की जाती है, आश्रम व्यवस्था के अंतर्गत एक द्विज वर्ण के पुरुष के जीवन को चार आदर्श अवस्थाओं में बांटा गया है। ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ तथा संन्यास। स्त्री और शूद्रों के लिए इनका अनुसरण अपेक्षित नहीं था। मतलब स्त्री और जो है शूद्र इनका अनुसरण नहीं कर सकते थे, अपेक्षित था। चूँकि चौथा आश्रम संन्यास था, संसार के स्वयं को पूर्ण रूप से पृथक कर लेना कभी भी अनिवार्य नहीं था। इसलिए गृहस्थ आश्रम सामाजिक जीवन की वह मुख्य अवस्था है जिसमें प्रवेश की तैयारी ब्रह्मचर्य कहलाती थी, जिसमें स्वयं को पृथक करने की स्थिति वानप्रस्थ कही जा सकती थी। आश्रम व्यवस्था एक आदर्श व्यवस्था की कल्पना करती है। ऐसा नहीं मान लेना चाहिए कि प्राचीन प्राचीन भारत के लोग वास्तविक जीवन में उनका अक्षरशः पालन कर रहे थे। ध्यान देने वाली योग्य बातें यहाँ पर है कि मात्र आदर्श के रूप में भी स्त्री और शूद्र पर यह लागू नहीं था।
आगे है धर्मशास्त्र में सामाजिक आचरण के अतिरिक्त वैसे प्रसंगों का भी नियमबद्ध किया गया है जो दीवानी फौजदारी और व्यक्तिगत कानून जैसे लगते हैं। मतलब उस समय भी क्या है, दीवानी फौजदारी और जो पर्सनल लॉ थे वो भी किसके अंतर्गत रखे गए, धर्मशास्त्र में इसका प्रावधान दिया गया था। तो उस समय जिस प्रकार के व्यक्तिगत कानून हुआ करते थे वो उसके अकॉर्डिंग ही था। आज के उसमें जिस प्रकार से है उस तरीके से नहीं था। आगे है, लेकिन धर्मशास्त्र में वर्णित इन नियमों को भारतीय दंड संहिता, भारतीय सिविल संहिता की तरह नहीं देखा जा सकता, जैसे कि मैंने अभी पहले बताया था। आगे है, हमारे पास ऐसा आधार नहीं है जिसमें आकलन किया जा सके कि धर्मशास्त्र के नियमों का प्राचीन भारत में कितनी बाध्यता थी। तो हम ऐसा कोई भी आकलन नहीं कर सकते थे कि धर्मशास्त्र को मानने के लिए यहाँ पर कितना मतलब बाध्य किया जाता था, इसकी जानकारी हमें नहीं मिलती है। धर्मशास्त्र जो है सैद्धांतिक और निर्देशात्मक ग्रंथ हैं। तो धर्मशास्त्र कैसा ग्रंथ है? एक सैद्धांतिक है और निर्देशात्मक ग्रंथ है। इसमें ब्राह्मण धर्म विशेषज्ञों का एक आदर्श समाज का चित्र मिलता है। धर्मशास्त्र में कई अंतर्विरोधी अंतर्विरोध भी देखा जा सकता है। इन अंतर्विरोध में रचनाकारों के बीच में मतभेद भी देखा जा सकता है तथा परंपराओं की क्षेत्रीय भिन्नता और समय के साथ बदलते सामाजिक ढांचे व विचारों की झलक भी क्या है, हमें देखने को मिलती है। ब्राह्मणवादी परंपरा में कुछ हद तक यह विशेषता रही है कि समय के साथ बदलते हुए सामाजिक यथार्थ के अनुरूप स्वयं को बदलने का आंतरिक लचीलापन इसमें प्रदर्शित किया गया। तो ये कुछ धर्म शास्त्र की से रिलेटेड कुछ इम्पोर्टेंट बातें हैं यहाँ पर। तो इसका जो डिवीज़न है वो यहाँ पर इम्पोर्टेंट होता है कि इसमें कौन-कौन सी चीज़ें बताई गई हैं, समाज के लिए क्या था और किस कौन से नियम थे, ये सारी चीज़ें। तो हम वीडियो को यहीं एंड करते हैं। आगे हम एक यहाँ पर प्राइमरी सोर्स भी दिया गया है तो धर्मशास्त्र से रिलेटेड, इसको भी हम यहीं पर या फिर अगले वीडियो में देखते हैं। इसमें हम मनुस्मृति के बारे में कि क्या-क्या चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं, मतलब व्यवहार, धर्मशास्त्र कितना व्यवहारिकता और सिद्धांत के रूप में, इन सबको हम अगले वीडियो में कवर करेंगे। तो I hope आपको पसंद आ रहा होगा। पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक और वीडियो के साथ। पूरा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।